iit का एंट्रेंस निकाल लो, लाइफ सेट हो जाएगी। iit से पढ़ाई कर लो, सोसाइटी में इज्जत बढ़ जाएगी। iit से ग्रेजुएट हो जाओ, अच्छी प्लेसमेंट मिल जाएगी। iit, iit, iit. हर साल अराउंड 15 लाख स्टूडेंट iit का सपना देखते हैं। Around 2.5 lakh student JEE advance के लिए क्वालिफाई करते हैं एंड उनमें से भी सिर्फ 16,000 स्टूडेंट्स को iit की सीट मिल पाती है। अब जो इतना बड़ा चंक है जिनका iit नहीं हुआ, क्या उनका iit का सपना सपना ही रह जाएगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। iit में एडमिशन लेने के मोस्टली आठ वेज हमें देखने को मिलते हैं। JEE advance, GATE, CAT, UCEED, SEED, JAM, international olympiads and last में हमें हाइब्रिड ऑनलाइन डिग्री प्रोग्राम्स देखने को मिल जाते हैं। एंड आज के इस वीडियो में हम इसी को कवर करने वाले हैं। पिछले कुछ सालों में टेक की डिमांड काफी तेजी से बढ़ी है एंड इसी डिमांड को देख के कई IITs ने ऑनलाइन डिग्री कोर्सेज को लॉन्च किया है, जिनमें आता है IIT Patna, IIT Madras and IIT Guwahati. आज के पहले iit without JEE के एपिसोड में कवर करने वाले हैं iit Patna को। रिसेंटली iit Patna ने लॉन्च किए हैं दो यूजी कोर्सेज, पहला BSc in computer science and data analytics and दूसरा बीबीए। इन दोनों ही कोर्सेज का मोड ऑफ इंस्ट्रक्शन हाइब्रिड है, यानी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों। दोनों कैसे, इसके बारे में हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम दोनों कोर्सेज की eligibility criteria, fees and pros and cons के बारे में जानेंगे, लेकिन उससे भी पहले बीएससी एंड बीबीए कोर्सेज होते क्या हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। बीएससी या बैचलर ऑफ साइंस एक तीन साल का अंडर ग्रेजुएट एकेडमिक डिग्री है जो कि मेनली साइंस स्ट्रीम में ऑफर किया जाता है। बीएससी कोर्स में आपको कई तरह के सब्जेक्ट्स एंड स्पेशलाइजेशन मिलते हैं, जैसे कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी और भी कई सारे। थोड़ी और बात करें तो बीएससी डिग्री स्टूडेंट्स को साइंटिफिक एंड एनालिटिकल स्किल दोनों देता है, जिससे वो scientific and real world problem दोनों को काफी अच्छे से अंडरस्टैंड कर सके। अगर हम इस पर्टिकुलर डिग्री की बात करें तो इसका मेनली फोकस है computer science and data analytics पे, जिसमें आपको programming languages, data mining, data visualisation और भी कई चीजें सिखाई जाती हैं। ये तो हो गया बीएससी। अगर हम बीबीए की बात करें तो ये बेसिकली होता है बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। ये एक ऐसा कोर्स है जो कि आपको बिजनेस और मैनेजमेंट के बेसिक्स एंड फंडामेंटल सिखाता है, जैसे marketing, finance, human resource, operations etcetera. BBA की डिग्री इंजीनियर्स के लिए भी काफी बेनिफिशियल होती है, क्योंकि ये इंजीनियर्स को अपने प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को मार्केट में बेचने के लिए काफी ज्यादा हेल्प करती है। पिछले कुछ सालों में काफी बढ़िया बढ़िया स्टार्टअप्स उभर के आए हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि लोग प्रोडक्ट तो बना देते हैं लेकिन उनको बेचना नहीं आता है, उनको पता नहीं है कि इस प्रोडक्ट का धंधा कैसे बनाया जाए। तो यहाँ पे बीबीए की डिग्री आपको काफी ज्यादा हेल्प करती है। फिलहाल ये कोर्सेज तीन साल के हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन फ्यूचर में बताया जा रहा है कि यही कोर्सेज हमें चार साल के देखने को मिलेंगे न्यू एजुकेशनल पॉलिसी 2020 के हिसाब से, जिनमें आपको मल्टीपल एग्जिट पॉइंट्स भी मिलेंगे। भैया मल्टीपल एग्जिट पॉइंट्स ये क्या होता है? इसका मतलब ये है कि अगर आप डिग्री एंड तक कंप्लीट नहीं करते हैं, आपने मान लो एक साल, दो साल, तीन साल किया, तो उसके हिसाब से आपको सर्टिफिकेट्स मिलेंगे। अगर आप पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको डिग्री मिलेगी। अगर आप बीच में अगर छोड़ देते हैं, किसी रीजन से नहीं कर पाते हैं, तब भी आपको कुछ ना कुछ सर्टिफिकेट वगैरह मिल रहा होगा। इसी को मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन हम लोग बोलते हैं। ये तो हो गया बीबीए बीएससी का छोटा सा इंट्रोडक्शन। अब चलते हैं सीधे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे। दोनों कोर्सेज के लिए 60% क्यूमुलेटिव होना चाहिए 10+2 में। अगर आप बीएससी के लिए ऑप्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप साइंस स्ट्रीम से होना जरूरी है, बीबीए के लिए ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। ये तो था पहला क्राइटेरिया। दूसरा, आपके पास वैलिड स्कोर या फिर रैंक होनी चाहिए किसी भी स्टेट या नेशनल एंट्रेंस एग्जाम में, उससे भी आपका काम हो जाएगा। And same goes for BBA also. Third criteria आता है, अगर आपने इंटरनेशनल एंट्रेंस टेस्ट दे रखा है तब भी आप एलिजिबल हो जाते हैं। लास्ट जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आता है, जितने भी मैंने एंट्रेंस टेस्ट बताया अभी तक उनमें से अगर आपने कोई भी नहीं दिया है तब भी आप iit patna का सेट एग्जाम देके इसमें एडमिशन ले सकते हो। ये तो थी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब चलते हैं सीधे फीस की तरफ। फीस की बात करें तो जितने भी IITs हैं जो कि ऑनलाइन डिग्री प्रोग्राम ऑफर करते हैं, जैसे आईआईटी गुवाहाटी हो गया, आईआईटी मद्रास हो गया, उन सभी से हम iit patna की फीस को कंपेयर करें तो हमें कमी देखने को मिलती है। सबसे पहली फीस की बात करें तो आपकी रजिस्ट्रेशन फीस लगती है जो कि 1500 के आसपास है। अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। बीएससी की जो फीस है वो 40,000 पर सेमेस्टर के हिसाब से लगती है। यहीं पे मैं बीबीए की बात करूँ तो 50,000 पर सेमेस्टर। टोटल फिलहाल इनमें हमें छह सेमेस्टर देखने को मिलते हैं। तो बीएससी की जो फीस आएगी वो 2.4 लैक्स के आसपास है। वहीं पे बीबीए की हम बात करें तो 3 लाख के आसपास चली जाती है। वैसे देखा जाए तो थोड़ी लैक्स में फीस पहुंच गई है, यहाँ पे आपको थोड़ी ज्यादा लग सकती है, लेकिन यहाँ पे iit patna आपको इंटरेस्ट फ्री मंथली ईएमआई का ऑप्शन भी प्रोवाइड कर देता है। इनकेस आप एक साथ फीस नहीं भर पा रहे हैं तब आप मंथली ईएमआई में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। भैया सुनने में तो काफी सही लग रहा है। अब जल्दी से Pros and Cons बता दो ताकि हम डिसाइड कर पाए। तो पहले प्रोज कवर कर लेते हैं। सबसे पहले सबसे ऑब्वियस, आपके पास एक iit patna की डिग्री होगी, उसमें कहीं नहीं लिखा होगा कि भाई ऑनलाइन है हाइब्रिड है, प्रॉपर डिग्री आपको मिलेगी। जैसे आपके रेगुलर बीटेक कोर्सेज होते हैं ना iit में, जो डिग्री उनको मिलती है उसी टाइप की डिग्री मिलेगी, बस आपके में बीएससी लिखा होगा या बीबीए लिखा होगा, जो भी कोर्स आप ऑप्ट करते हैं उसके हिसाब से। तो डिग्री आपके पास प्रॉपर iit वाली होगी, किसी को फ्लेक्स करना हो तो कर सकते हो। सेकंड जो प्रोज आता है कि सेम iit प्रोफेसर आपको पढ़ाएंगे। एंड एक और खास बात जो मुझे पता चली है, मैं इनके आर्टिकल्स वगैरह पढ़ रहा था तो बताया गया कि 14 प्रोफेसर्स ऐसे हैं जो कि वर्ल्ड के टॉप 2% साइंटिस्ट में आते हैं। तो ये काफी क्रेजी लगा, मुझे लगा बताना चाहिए आपको। थर्ड जो प्रोज आता है, ये कोर्स आपका हाइब्रिड मोड में, आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं इसको, एंड यहाँ पे आपको 10 टू 15 डेज के लिए ऑफलाइन भी बुलाया जाता है। हर सेमेस्टर में आपको 10 से 15 दिन कॉलेज जाना पड़ेगा, जहाँ पे कई सारे फेस्ट होते हैं, प्रैक्टिकल्स होते हैं, ठीक है, वो सारी चीजें भी ये लोग करा रहे हैं जो कि बाकी IITs में हमें नहीं देखने को मिलता है, जो जो ये ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड करा रहे हैं। अभी तक iit patna ने ही लॉन्च किया है। जैसे ही आप इन दोनों कोर्सेज में से किसी भी कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं, आप iit patna के एलुमनाई कहलाए जाओगे। जैसे वो एलुमनाई कहलाए जाते हैं, सेम आप भी कहलाए जाओगे। आपको प्रॉपर आईडी कार्ड भी मिलता है iit patna का, कुछ नहीं लिखा रहेगा उसमें ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, प्रॉपर आईडी कार्ड रहेगा। प्लस उसी के साथ साथ आपको ईमेल एड्रेस भी मिलता है, ठीक है, जो कि आपके पास लाइफ टाइम रहेगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं जो कि आपको इस कोर्स में मिलते हैं। नेक्स्ट जो प्रोज आता है, इन कोर्सेज के लिए आपको जेईई एडवांस देने की जरूरत नहीं है, ठीक है, जेईई देने की जरूरत नहीं है। आप इनमें कई दूसरे ऑप्शन से अप्लाई कर सकते हैं एंड एडमिशन ले सकते हैं। एंड बेस्ट पार्ट मुझे ये लगा कि ये दोनों कोर्सेज स्पेशली ऐसे डिजाइन किए गए हैं ताकि ये इंडस्ट्री नीड्स को अच्छे से मीट कर सके, जो ज्यादातर अंडर ग्रेजुएट कोर्स हमें आज के टाइम पे नहीं मिलते हैं। सालों पुराना भाई करिकुलम चल रहा है, इन कोर्सेज में आपको वो सारी चीजें नहीं देखने को मिलती है। एंड इनका कहना है कि ये स्किल डेवलपमेंट पे ज्यादा फोकस कराएंगे। नेक्स्ट जो प्रोज आता है, क्लासेस यहाँ पे लाइव हो रही होंगी, प्लस वही क्लासेस आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिलेंगी। दूसरा यहाँ पे डाउट रहता है कि भैया डाउट सपोर्ट है कि नहीं, तो यहाँ पे 100% डाउट सपोर्ट भी आपको मिलता है। देखो प्रोवाइड सारी चीजें कर रही है, ठीक है, लेकिन एक बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे मेहनत लगती है, ठीक है, यहाँ पे काफी मेहनत आपको डालनी पड़ेगी तभी जाके आप इन कोर्सेज का फायदा उठा पाएंगे। नेक्स्ट जो यहाँ पे पॉइंट आता है, यहाँ पे ये 100% इंटर्नशिप एंड प्लेसमेंट क्लेम कर रहे हैं ताकि आपको वर्क एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा मिले। मुझे क्यूरियोसिटी जागी कि यार ये कैसे होगा, मतलब प्लेसमेंट देंगे, इंटर्नशिप देंगे, ऑफ कैंपस होगा, ऑन कैंपस होगा। तो इनका एक नंबर दिया हुआ था, मैंने कॉल घुमा दिया।
मैंने कॉल करके पूछा तो मुझे पता चला कि ये लोग ऑन कैंपस प्लेसमेंट बोल रहे हैं एंड इसी के साथ साथ ऑफ कैंपस प्लेसमेंट सपोर्ट भी ये लोग प्रोवाइड कराएंगे, तो काफी सही चीज है। इसी के साथ साथ अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो यहाँ पे आपको बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से भी इनकी फीस भर सकते हो। तो ये कुछ बेसिक बेसिक प्रोस थे, कॉन्स भी कुछ होंगे तो कॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं। मोस्टली ये कोर्स ऑनलाइन है तो यहाँ पे इसके अपने फायदे तो हैं ही ऑनलाइन होने के, बट कुछ नुकसान भी है। जैसे अगर कोई कोर्स मैं कर रहा हूँ ऑनलाइन तो यहाँ पे हर दिन मुझे खुद से मोटिवेट होकर क्लासेस करनी पड़ेंगी, एकदम फोकस रहना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई डंडी लेके खड़ा नहीं रहेगा कि चल भाई क्लास जाना है अटेंड करना है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, आपको खुद से काफी मोटिवेट रहना पड़ता है ताकि आप इन सारी क्लासेस को अटेंड करें। पेंडेमिक टाइम पे तो हम सबने वर्चुअल या ऑनलाइन लर्निंग का एक्सपीरियंस ले ही रखा है, तो आप समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ। सेकंड, अगेन ये कोर्स ऑनलाइन है तो यहाँ पे हमें हंड्रेड परसेंट iit एक्सपीरियंस नहीं मिल पाएगा। वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ठीक है, वो जो एक एनवायरनमेंट होता है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमें इसमें नहीं देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पे एक जो अच्छी चीज़ है, बाकी IITs नहीं, लेकिन iit Patna 10 से 15 दिन आपको ऑफलाइन बुलाता है कैंपस में, आपके प्रैक्टिकल्स होंगे, फेस्ट होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, स्पोर्ट्स वगैरह भी ये लोग खिलाते हैं। तो 10 से 15 दिन आपको हर छः महीने में, मतलब हर सेमेस्टर आपको बुलाएंगे ये लोग 10 से 15 दिन के लिए, उसमें काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ वगैरह ये लोग कराते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है। लास्ट जो कौन आता है कि यार चॉइसेस काफ़ी लिमिटेड है कोर्सेज की। जैसे अभी जो है इन्होंने computer science and data analytics निकाला है बीएससी में, एंड बीबीए के लिए भी एक ही है, तो कोर्सेज और होने चाहिए, ठीक है, लेकिन अभी नहीं है, बट इन फ्यूचर हमें शायद हो सकता है जैसी डिमांड बढ़ेगी वैसे और कोर्सेज ये लोग लॉन्च कर सकते हैं। अब ये तो बात हो गई इन दोनों कोर्सेज की। भैया क्या ये डिग्री वर्थ है, मतलब इतना टाइम पैसा हम लोग खर्च करें, क्या कुछ फायदा भी होगा? तो काफी सिंपल है, दोनों जो ये डिग्री है अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं या किसी दूसरे बैकग्राउंड से हैं तब भी आपके लिए बेनिफिशियल होगी। iit करवा रहा है ये कोर्स तो हल्के में लेने वाली बात नहीं है भाई, बहुत स्ट्रॉन्ग करिकुलम रहता है, टीचर जो रहते हैं एकदम टॉप नोच मिलते हैं आपको। तो यहाँ पे आप ये सोच के मत चलना कि भाई ऐसे ही निकाल देंगे कोर्स, ऐसे ही नहीं निकलता है, मेहनत लगती है। एंड जब आप इन कोर्सेज को करना स्टार्ट करते हैं तब आपको समझ में आता है कि भाई हलवा नहीं है, पढ़ना पड़ता है। बीएससी एंड बीबीए काफी वर्सेटाइल डिग्री है एंड कहीं भी यूज हो सकती है। एंड iit से अगर आप करते हैं तो आपके वो रेज्यूमे में, सीवी में काफी अच्छी दिखती है, आपको एक एज मिलता है। तो इन the end बोलूंगा नुकसान कुछ नहीं है, कॉलेज स्टूडेंट हो, अगर एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, ठीक है, तब आप इसको कर सकते हैं। अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल है, कुछ नया सीखना चाहते हैं, आपके पास अच्छा खासा टाइम रहता है, तब भी आप इस डिग्री को कर सकते हैं, कुछ नुकसान नहीं है। बाकी ये था आज का वीडियो गाइस, काफी सारे कॉलेज रिलेटेड वीडियोस आने वाले हैं। ये था iit Patna पे iit without JEE का पहला एपिसोड। और अगर आप चाहते हो iit मद्रास या फिर iit गुवाहाटी के ऊपर तो मुझे कमेंट करके बता देना। ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव टाइप वीडियो था, हम लोग काफी बढ़िया college reviews लेके आने वाले हैं, काफी फन एलिमेंट्स के साथ लेके आने वाले हैं, एकदम मजा आ जाएगा। जैसे हमने 3 वीडियोस निकाले थे college reviews के ऊपर, वही सीरीज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। तो अगर आपको कोई कॉलेज के ऊपर रिव्यू चाहिए, कमेंट पे जाओ, आग लगा दो, ठीक है, कमेंट कर दो जिस भी कॉलेज का रिव्यू चाहिए, आने वाले टाइम में आपको मिल रहा होगा। बाकी ये था आज का वीडियो। लैपटॉप लेने की सोच रहा हो, ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। बाकी इसी के साथ मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.